अभी हम राष्ट्रीय जनता दल प्रदेश सचिव शक्ति मलिक जी के ऑफिस में आए हुए हैं।
जी।
ये जो है आगामी विधानसभा रानीगंज विधानसभा चुनाव को लेकर के इनसे हम कुछ बात करना चाहेंगे। बताइएगा आगामी विधानसभा चुनाव रानीगंज के बारे में।
जी देखिए, तमाम पे पहले तो मैं रानीगंज का जितने भी बड़े बुजुर्ग हैं, जितने भी युवा हैं, जितने भी बच्चे हैं, उनको मैं हार्दिक प्रणाम करता हूं और उसका मैं शुभकामनाएं करता हूं कि सब खुश रहे, अच्छा से रहे। और रानीगंज विधानसभा के बारे में हम ये कहना चाहते हैं कि आज तक एक भी विकास 20 साल से नहीं हुआ। सब जात के नाम पे और छाप के नाम पे वोट लेते हैं रानीगंज विधानसभा से, लेकिन आज तक कोई भी विधायक अगर वहां से एमएलए बना है, अगर कोई भी प्रत्याशी वहां एमएलए बना है, गरीब आदमी के वोट से, दलित आदमी के वोट से, तमाम रानीगंज के जितने भी वासी हैं उनके वोट से सिर्फ बनते हैं, उनके बाद दोबारा जनता के बीच में चाय पीने भी नहीं जाते हैं। ये यहाँ का रानीगंज का कहानी है। और जब रानीगंज विधानसभा से मंत्री बन के PATNA जाते हैं, वहाँ पे पेट्रोलियम मंत्री बनते हैं या या कोई भी मंत्री बनते हैं, तो रानीगंज का आज तक कोई विकास नहीं हुआ है। पहला कि पूरा रानीगंज विधानसभा में अस्पताल है, लेकिन अस्पताल में डॉक्टर नहीं है। अगर किसी को सांप काट ले या कोई डिलीवरी पेशेंट हो या कोई दुर्घटना हो जाए या एक्सीडेंट हो जाए तो अकाल मृत्यु हो जाती है ARARIA जाते जाते।
आप क्या करना चाहते हैं रानीगंज विधानसभा के लिए?
देखिए, हम ये कहना चाहते हैं तमाम रानीगंज के विधान जितना भी मतलब वासी है उसको मैं ये कहना चाहता हूँ, अगर एक बार अगर हमको मौका दे तो हम रानीगंज विधानसभा को पूरा रोड, नाला, लाइट, उसके बाद स्कूल का जो भी समस्या है उसको तोड़वा के दो मंजिला बनवाएंगे, और जो अस्पताल बंद है उसको हम चालू करवाएंगे। जो इंदिरा आवास जो है, जो 500 के जगह में 100 पास होता है, बाकी सब जो है कि सारा पैसा ब्लैक मनी में जो है कि वहाँ विधायक सब लूट लेते हैं। मैं उसका भी खुलासा करूंगा और इंदिरा आवास सबको घरे घर पास करवाऊंगा। मैं एक भी झोपड़ी नहीं देखना चाहता हूँ। हर गली में लाइट होगा, हर गली में भेपर लगेगा, हर रोड चौड़ीकरण होगा, रोड एकदम फ्रेश होगा, एक नंबर काम होगा। रोड जो है कम से कम 20 से 30 साल चलेगा। मैं वो विकास करना चाहता हूँ। और रानीगंज विधानसभा में जो अस्पताल बंद है मैं उसको फिर से अच्छा से चालू करवाऊंगा।
और सरकार से मांग करके अच्छा अच्छा डॉक्टर वहां पे मैं रखवाऊंगा। जिस स्कूल में गोदाम बनाया दिया गया है रानीगंज विधानसभा में, वो स्कूल में तोड़वा के दो मंजिला फ्रेश बनाऊंगा और अच्छा मास्टर को सरकार से मांग करके वहाँ पर तमाम बच्चा को अच्छा से बैठने के लिए ब्रिंच और जो है डॉक्टर मतलब कि स्कूल में जो टीचर सब जो पढ़ाने आएगी, मैं उसका निरीक्षण करके तब वहाँ पर जो है कि मास्टर को मैं वहाँ बहाली करवाऊंगा। और मुझे तमाम रानीगंज के भी जितना भी जनता है, मुझे सिर्फ एक मौका दे, अगर हम तीन साल के अंदर में अगर हम रानीगंज विधानसभा को पूरा एकदम क्लीन नहीं कर दिए, पूरा उसको विकास नहीं कर दिए, तो मैं इस्तीफा भी देने के लिए मैं तैयार हूँ। ये अगर आप लोग साथ दीजिएगा तो एक अच्छा उम्मीदवार अगर वहाँ के एमएलए बनते हैं तो रानीगंज विधानसभा का विकास होगा। वहाँ पे जो है कोई गरीब <clears throat> सरकारी दफ्तर जाते हैं, सीओ के पास जाते हैं, बीडीओ के पास जाते हैं, कोई काम कराने जाते हैं, तो गरीब आदमी का जल्दी कोई सुनने वाला नहीं है। चलते चलते चप्पल किया जाता है, लेकिन गरीब आदमी जो है बोकते रह जाता है। जब वहाँ का स्थानीय विधायक के पास जाते हैं तो उसको PATNA से मीटिंग से फुर्सतें नहीं है। लेकिन मैं ऐसा नहीं करूंगा, मैं तीन साल के अंदर में सारा सिस्टम को सही करूंगा, लेकिन आप लोग का साथ का जरूरी है, मुझे एक मौका दे। जय हिंद, जय राजद, जय भीम।